तो आज हम बनाएंगे चटपटा प्याज वाला laccha paratha. जब आप इसे खाएंगे ना तो आपको कुछ अलग, कुछ नया स्वाद मिलेगा। बनाना इसे बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं, दही रायते के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी खस्ता बनी है, एक एक लेयर बाहर आ रही है। तो इस तरीके से आप भी इसे ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने दो cup आटा लिया है। आप चाहे तो एक cup आटा और एक cup मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच नमक और एक चम्मच तेल। मिला लेंगे अच्छे से। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं आटे में नमक और तेल को मिला लिया है। तो अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे का डो लगा लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो paratha है ना, इसका टेस्ट इतना चटपटा लगता है। अगर आपके पास इसके साथ खाने के लिए कुछ और नहीं भी है तो भी ये अपने आप में बहुत ही मज़ेदार लगता है। आपके पास सब्जी, रायता या फिर दही ये सब कुछ भी नहीं है, चटनी वगैरह, तो भी आप इसे मज़े से खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आटा गूँथ लिया है तो अब इसे ढककर 10 मिनट तक सेट होने के लिए रख देंगे। और चलिए तब तक चटपटा सा स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने लिया है दो मीडियम साइज़ का प्याज, दो हरी मिर्च और धनिया पत्ता। प्याज को ऐसे पतली पतली स्लाइस में काट लेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आज की Recipe आप सबको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों और परिवार वालों के साथ इसे शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इस तरीके की मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में घंटी है, उसे भी बजा दीजिएगा। उससे होगा ये कि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँगी तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। तो यहाँ पर मैंने दोनों प्याज को पतली पतली स्लाइस में काट लिया है। अब उसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, चौथाई cup धनिया पत्ता है, और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको तीखा पसंद है तो तीखी वाली लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और आधी चम्मच Garam Masala powder, आधी चम्मच Chat Masala powder. अगर चाट मसाला नहीं है तो उसके जगह पे आप आमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हाथों से इसे अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ही कलरफुल, फ्लेवरफुल चटपटा सा सलाद बन रहा है। तो आप इसको ही देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि paratha कितनी टेस्टी बनने वाली है।
और हाँ दोस्तों, आप चाहे ना तो इस सलाद को वैसे भी आप रोटी या फिर चावल के साथ ही खा सकते हैं। ये सलाद बहुत ही चटपटा बन के तैयार होती है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ट्राई करने के बाद हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सलाद की रेसिपी कैसी लगी। इधर हमारा आटा भी सेट हो गया है तो चलिए अब उसे भी एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। सेट होने के बाद आटा थोड़ा और अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। रोटी पराठे बनाने के लिए फ्रेंड्स, अगर आप आटे को थोड़ी देर रेस्ट पर रखते हैं ना तो रोटी पराठे सॉफ्ट बनते हैं। और तुरंत आटा गूँथ के तुरंत रोटी बनाने से ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बन पाते हैं। अब paratha बनाना शुरू करते हैं तो उसके लिए हमने आटे से एक लोई तोड़ लिया है और उसे इस तरीके से गोल कर लेंगे और चपटा करके थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और बिल्कुल रोटी के जैसा इसे बेल कर तैयार करेंगे। रोटी बेलने के बाद रोटी के ऊपर वाले साइड पे हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे चारों तरफ अच्छे से। और अब रोटी के ऊपर डालेंगे जो हमने चटपटा सा सलाद बना करके तैयार किया था ना, वही रोटी के ऊपर चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहे तो इसे जैसे स्टफिंग करके आलू paratha बनती है ना, उस तरीके से भी बना सकते हैं। और एक रोटी पर ऐसे फैला करके दूसरी रोटी से कवर करके इस तरीके से भी बना सकते हैं। और यहाँ पर हम बनाएंगे इसका laccha paratha. तो इसके लिए हमें रोटी को इस तरीके से गोल गोल फोल्ड कर लेना है और फिर इस तरीके से एक साइड से फोल्ड करके दूसरी साइड से फोल्ड करके ऊपर से इस तरीके से कर देंगे। और शुरू में तो हम इसे हाथों से ही अच्छे से हल्का हल्का दबाते हुए फैलाएंगे। उसके बाद सूखा आटा डस्ट कर लेंगे और उसके बाद हल्के हाथों से इसे हल्का सा बेल लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, हल्का सा ही बेलना है। और आप सोच रहे होंगे कि ऊपर में ये जो प्याज दिख रहे हैं, तो ये प्याज ऊपर से दिखते हैं ना तो paratha देखने में और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। खस्ता तो होती ही है, साथ में अच्छी भी लगती है देखने में भी। तो इधर हमने laccha paratha बेल करके तैयार कर लिया है। तो चलिए अब बारी है सेकने की। तो इधर हमने तवा गरम होने के लिए रख दिया था। तवा गरम हो गया है तो उसके ऊपर paratha डाल देंगे। और जब paratha नीचे के साइड से हल्का सा सिक जाएगा तो उसे पलट देंगे और उसके ऊपर घी लगा देंगे। घी या ऑयल, बटर कुछ भी आप लगा सकते हैं अपनी चॉइस के अनुसार। अगर आप ऑयल खाना नहीं पसंद करते हैं तो बिना ऑयल के भी इसे बना सकते हैं। फिर जब दूसरी साइड से भी सिक जाएगा अच्छे से तो उधर से भी पलट करके घी लगा देंगे। और अब दोनों साइड से अलट पलट करके अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोनों साइड से paratha अच्छे से सिक के तैयार हो गया है। तो अब उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो चलिए आपको एक और paratha बनाकर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने रोटी बेल लिया है, उसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे। फिर प्याज की स्टफिंग रख दिया है, रोल कर लेंगे बिल्कुल इस तरीके से, और फिर दूसरे साइड से रोल करके ऊपर से फोल्ड कर देंगे। पहले हाथों से थोड़ा दबाते हुए इसे फैला लेंगे, फिर सूखा आटा में डस्ट करके इसे हल्का सा बेल लेंगे। तवा तो गर्म है ही, तवा के ऊपर इसे डाल देंगे और इसे भी दोनों साइड से बिल्कुल उसी तरीके से अलट पलट करके सेक लेंगे घी लगा करके। ये paratha भी अच्छे से सिक गया है दोनों साइड से, तो इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ आप देख सकते हैं paratha कितना खस्ता बना है और इसके एक एक लेयर अलग-अलग खुल रहे हैं। तो ये देखने में जितनी मज़ेदार लग रही है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो यहाँ गर्मा गर्म टेस्टी चटपटा paratha बन के तैयार हो गया है। आप इसे चटनी, दही या फिर रायते के साथ सर्व करें। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये Recipe पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर खूब कर दीजिएगा और कमेंट्स करके अपना अनुभव हमें बताना बिल्कुल ना भूलिएगा। और कमेंट्स करके हमें ये भी बताइएगा आप लोग कि हमारे वीडियो आप लोग कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं एक और मज़ेदार Recipe के साथ।